हलो फ्रेंट्स वेलकम टू मैं नीव वीडियो और आप देखरें इंफोमेशन बाई बीशेक और मैं हूँ आपका इंफोमेशन एक्सपर्ट हम आपके लिए लाते हैं नर्सेंग से जोड़ी सभी तरह की इंफोमेशन सबसे पहले तो अगर आप हमाई चैनल पर नए है तो प्लीज चैनल को सबस्क्राइब करें और सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए प्लीज प्रेश प्रेश दी बेल बटन नोटिफिकेशन से जोड़ी PDF देते हैं अपने टेलिग्राम चैनल इंफोमेशन बैभी शेक पर अगर वो आपने अभी तक जोइन नहीं किया है तो उसका लिंक में डिस्क्रिप्शन में दिदूँगा अब हाँ से जाके जोइन कर सकते हैं यह जो वेकेंसी है वो मालाबार कैंसर सेंटर पोस्ट ग्रेजुएट इंसिट्यूट अफ उंकलोजी साइंसे और रिसर्च तलसरे की तरफ से है यह जो वेकेंसी है वो तेंपररी वेसे रहने वाली है एप्लिकेशन और इन्वाइट इन्वाइट फोर अपॉइंट्मेंट तो वेरियस पोस्ट अंटर थे फॉल्लाबार कैंसर सेंटर थालसरे चलिए चलते हैं और देख लेते हैं नर्सिंग के लिए इसमें क्या अपॉर्चुनिटी है मैं इसमें जो आपको इंफोर्मेशन दूँगा वो केबल नर्सिंग के लिए ही होगी क्लिनिकल ट्राइल कॉडिनेटर की इसमें पोस्ट है जो की प्रोजेक्ट नमबर वन है मैंसी नर्सिंग केंडिट आप इसमें अप्लाइ कर सकते हैं आपको एक साल का एक्सपीरियेंस होना चाहिए इन अ क्लिनिकल ट्राइल और इन आ रिसर्च प्रोजेक्ट मैक्सिमम एज लिमेट 30 years आपको ये जो सेल्दी प्रोवाइट करेंगे वो रहेगी 30,000 इसमें एक वेकेंसी रहने वाली है सेकंड जो पोस्ट है क्लिनिकल रिसर्च असिस्टेंट की प्रोजेक्ट नमबर टू की रहने वाली है मैक्सिमम एज लिमेट 30 years और आपको ये जो सेल्दी प्रोवाइट करेंगे वो रहेगी 32,000 इसमें दो वेकेंसी रहने वाली है ये जो वेकेंसी है वो प्योरली टेंपरेरी बेसेज बेस्ट अन दी प्रोजेक्ट डिरेशन रहने वाली है आपका जो appointment का duration रहेगा वो one year का है वो extend करा जा सकता है according to your performance इस वेकेंसी के लिए आपको online apply करना होगा इनकी website पर जाकर जो है www.mcc.kerala.gov.in application fees देख लेते हैं हम लोग 50 रुपीज फॉर SC and SD category and 250 रुपीज फॉर other categories application fees जो आप submit करेंगे वो online ही होगी online application submission की जो last date है वो है 10th September 2022 तिल 5 पीम apply करने से पहले आप इनकी dumps and condition अच्छे से रीच कर लीजेगा अगर आपको यह information अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को like कीजेगा share कीजेगा और हमारे साथ connect रहने के लिए चैनल को subscribe ज़रूर कीजेगा धन्यवाद झाल